Hello and welcome to my channel SK Helping Hand Tutorials. Friends, my mother at sixty six class twelve की पोयम आज हम करेंगे। अगर आपने इसका explanation नहीं देखा है तो कक्षा बारह की प्लेलिस्ट में आप सब पूरा explanation देख सकते हैं, पोएम का दिया गया है आपको। उसके बाद आपके टेक्स्ट बुक में जो प्रश्न उत्तर हैं वो दिए गए हैं। अब हम इस कविता के जो है एक्स्ट्रा क्वेश्चंस देखेंगे। पहला प्रश्न है, what was the childhood fear of the poet? जो पोएटिस है उसका बचपन का डर क्या था? <clears throat> The poetess always feared separation. Separation का अर्थ होता है अलग हो जाना, अलग हो जाना, सेपरेशन अलग हो जाना। बहुत ही सरल स्पेलिंग है सेपरेशन, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद करेंगे। फ्रॉम हर मदर, उसको लगता था मैं अपनी माँ से अलग हो जाऊंगी। This has been very painful to her. बचपन में उसको लगता था मेरी माँ मुझे छोड़ के कहीं चली जाएगी, तो बच्चे डरते हैं, उसी तरीके से वो भी डरा करती थी। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, why do the young trees sprinting symbolize. यहाँ पे आपको वॉट लिखना है, थोड़ा सा एरर हो गया है, यहाँ आप लिखेंगे what. What do the young trees sprinting symbolize. अब आपने ऊपर जो प्रश्न किया था वह अलग था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वो सिंबलाइज क्या करते हैं, उसने यंग ट्रीज से कंपेयर क्यों किया, वो अलग प्रश्न। सिंबलाइज क्या करते हैं यंग ट्रीज, वो हमें बताना है। While driving the trees outside, rushing away past them looked like they were sprinting. जब वो लोग ड्राइव कर रहे थे, while driving, जब वो ड्राइव कर रहे थे तो the trees, यहाँ कॉमा लगाइएगा आप, कॉमा लगाना है। The trees outside rushing away past them looked like they were sprinting. तो जो पेड़ बाहर थे, बाहर वो आगे बढ़ते जा रहे हैं कार में, और पेड़ ऐसे लग रहे थे मानो भाग रहे हैं। स्प्रिंटिंग माने कूदते हुए भागना। अभी सिंबलाइज क्या करते हैं, पोएट हैज़ यूज्ड पर्सोनिफिकेशन। यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच पर्सोनिफिकेशन है, क्योंकि पेड़ भाग रहे हैं तो पेड़ क्या भाग सकते हैं? नहीं, लेकिन हमने उसमें जो है मानवीय गुण डाल दिया तो वह होता है पर्सन। पर्सन यानी व्यक्ति, व्यक्ति का गुण डाल दिया तो पर्सोनिफिकेशन। इस तरीके से आप याद रखेंगे। पर्सन, जब हम नॉन लिविंग में ऐसा कुछ गुण बताते हैं जो कि ह्यूमन बीइंग में होता है, मनुष्य में होता है, तो दौड़ना मानवीय उसका गुण है, तो यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन, जैसे मानो उसमें जान है और वो भाग रहा हो।
It also symbolises that youth passes away quickly. और वो जो भागते हुए पेड़ हैं वो ये भी बताते हैं कि जो यूथ है, यूथ का अर्थ आप लिख सकते हैं, जो जवानी है वो पासेस अवे यानी गुजर जाती है। यूथ मतलब जवानी, पासेस अवे मतलब गुजर जाना, क्विकली जल्दी से, क्विकली जल्दी से। आप जब आंसर्स लिखते हैं तो कठिन शब्दों के अर्थ ज़रूर लिख लिया कीजिए, आप पेंसिल का प्रयोग कर लिया कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, What does the image of the married children spilling out of their homes symbolize? यहाँ पे आपको सिंबल्स बताने कि ये किसका सिंबल है। अब तो ये किस बात का सिंबल है? पहले तो क्यों प्रयोग हुआ, पहले वाला प्रश्न था क्यों प्रयोग किया, क्योंकि वो उसका कंट्रास्ट लाना चाहती है कि देखो हम कई बार तुलना करते हैं कि देखो ये यंग बच्चे हैं और एक तरफ मेरी माँ है, माँ तो मुंह खोल के सो रही है, बेजान सी है, और बच्चे, बच्चों में कितना जोश है, उत्साह है। तो वो तुलना करती है, कंट्रास्ट कर रही है वो, ताकि हमें अंदाज़ा हो कि उसकी माँ कितनी बुढ़ी हो गई है। अब यहाँ पे सिंबलाइज क्या है? The poetess was sad and afraid when she noticed her mother was getting old. अब वो दुखी क्यों थी? क्योंकि उसने देखा उसकी माताजी वृद्ध हो रही है, बूढ़ी हो रही है। अपना ध्यान डाइवर्ट करने के लिए वो बाहर की तरफ देखती है। So she looked outside and saw some happy children coming out of their homes. उसने देखा कि कुछ बहुत खुश बच्चे बाहर निकल रहे हैं। This brings a contrast to her mother's pale and sickly face. It also shows that the world keeps moving with its contrary aspects. और यह आपका मुख्य आंसर है। ये लाइनें आपको यहाँ पे मुख्य याद करनी है कि जो दुनिया है, चाहे कितनी भी विपरीत परिस्थितियाँ आ जाएं, किसी के ऊपर संकट आ जाता है, दुनिया रुकती नहीं है। कोई चला जाता है हमारा बहुत ही प्रिय, तो रुकती नहीं है दुनिया, उसके बिना हमारी कठिन हो जाती है, परिस्थितियाँ बदल सकती हैं परंतु दुनिया नहीं रुकती है ना। तो दुनिया चलती रहती है, तो जो विपरीत चीज़ें हैं वो साथ में चलती हैं। सुख है तो दुख भी चलता रहता है। अगला प्रश्न देखते हैं, where was the poetess going and with him. सरल सा प्रश्न है, पोएटेस कहाँ जा रही थी एंड विद हुम, हुम मतलब किसके साथ जा रही थी ये। The poetess was going to Cochin on a Friday morning. Friday की सुबह को वो कोचीन की तरफ जा रही थी। She went to the airport with her mother. और कहाँ अभी फ़िलहाल कहाँ थी वो? एयरपोर्ट की तरफ जा रही थी, रास्ते में थी और अपनी माँ के साथ थी। Which image has the poetess used to describe her mother? अब आप ये बड़ा वाला प्रश्न आता है जो कि लार्ज वाले क्वेश्चन में आ जाता है, साठ से अस्सी शब्दों में कई बार आपको पूछा जाता है। तो विच इमेजेस, कौन से चित्र उसने प्रयोग किए हैं? इमेजेस माने यहाँ पे पिक्चर्स आपको कौन सी ड्रॉ की हैं जो जिससे हमें अंदाज़ा हो कि माँ वृद्ध हो रही है। तो देखिए, the poetess Kamala Das has used apt, apt का अर्थ लिखा हुआ है उचित, images to describe her mother's condition. पहला देखिए, ashen face like that of a corpse. Ashen, ash राख होती है, उसके चेहरे की वो राख से तुलना करती है। Her mother's face was pale and sickly. ये शब्द आप याद रखिए, कुछ शब्दों को आपको ध्यान में रखना है। पेल एंड सिकली यानी कि बीमार है, पीला पड़ा हुआ चेहरा है। Like ash of a dead body, जैसे मृत शरीर की राख होगी तो राख कैसी होगी, बेजान सी होगी राख है तो। She was very weak because of her old age, और वो बहुत वृद्ध हो चुकी है इसलिए वीक यानी कि कमज़ोर भी हो चुकी है। दूसरी इमेज जो उसने प्रयोग किया है, wan pale as a late winter's moon. ये आपको शब्द याद रखने पड़ेंगे। वापस सुनिए आप, wan pale as a late winter's moon. Late winter यानी कि जब तेज ठंड हो रही होती है, सर्दी शुरू हो जाती है अक्टूबर एंड नवंबर में स्टार्ट, और दिसंबर जनवरी आते आते बहुत तेज़ ठंड होती है, तो वो वाली ठंड की बात करता है ये। The poetess mother looked pale and sickly, so she has been compared to late winter's moon. Winter symbolizes old age. Winter क्या है, किसका सिंबल है? ओल्ड एज का सिंबल है। Then she uses contrasting images. उसके बाद वो दूसरी इमेजेस भी प्रयोग करती है जो कि कंट्रास्टिंग इमेजेस हैं, कंट्रास्ट तुलना कर रही है वो। किस किस से? स्प्रिंटिंग ट्रीज, पेड़ भाग रहे हैं जबकि माँ स्थिर बैठी है, मानो कोई लाश बैठी हो। और happy children coming out of their homes to show her mother's old age. तो दो चीज़ें जो है कंट्रास्ट लाने के लिए, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि कंट्रास्ट के लिए कौन सी इमेजेस लाई है वो, तो स्प्रिंटिंग ट्रीज़ की और happy children coming out of their homes, ये दो इमेज, एक और ये दो दूसरी इमेज उसने प्रयोग की है अपनी माताजी की वृद्ध उम्र को बताने के लिए। How old was the poetess mother? अब ये सरल सा प्रश्न, बहुत बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कविता का नाम ही है my mother at sixty six, यानी जब मेरी माता जी की उम्र छियासठ साल है। The poetess mother was sixty six years old. Next question देखेंगे, name the figure of speech used in. कई बार इस तरीके के प्रश्न आते हैं, आपको पंक्ति जाती है और आपको बताना होता है फिगर ऑफ स्पीच आपने कौन सा प्रयोग किया। Her face ashen like that of a corpse. तो ध्यान रखिए जब लाइक और इस तरीके का शब्द होता है तो वहाँ पे सिमिली का प्रयोग होता है। अगला था ट्रीज स्प्रिंटिंग, तो वहाँ पर्सोनिफिकेशन है। Wan pale as a late winter's moon, फिर से as, as, like, such as, इस तरीके के शब्द आएंगे तो सिमिली का प्रयोग होता है वहाँ पे।
Smile and smile and smile. तो यहाँ पे रिपीटिशन, रिपीटिशन यानी कि शब्दों का दोहराव किस लिए प्रयोग किया जाता है? शब्दों का दोहराव बहुत मायने रखता है। वो स्माइल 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 को क्यों रिपीट कर रही है? क्योंकि वो खुद को भरोसा दे रही है और माँ को भी भरोसा दे रही है कि हम जल्दी ही मिलेंगे। और वो मन में सोचती है नहीं, मेरी माँ मुझसे अभी अलग नहीं हो सकती। तो उम्मीद है आप इस वीडियो के द्वारा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कर पाएंगे और लगभग किसी भी प्रश्न का उत्तर अब आप सरलता से दे पाएंगे। शब्दार्थ जरूर याद कीजिएगा जो कि आप मेरे पिछले वीडियो में इसी पार्ट से संबंधित देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर किया कीजिए जिससे पता चले आपको वीडियो में और क्या सुधार चाहिए या आपको कहाँ पे कमी लगी। Thank you.